Good evening all of you. आज मंडे है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर और जो एग्ज़ाम्स हैं वो दिसंबर में फिफ्थ और सिक्स से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। लगभग 40 days है तुम्हारे पास एग्ज़ाम के लिए। अब होता ही है कि, अ, स्टूडेंट्स हमेशा प्लान बनाते हैं, मैं भी मतलब प्लान बनाता हूँ और फिर वो पूरा नहीं हो पाता, तो जितने भी दिन हमें दिखाई देते हैं उस बचे खुचे दिन के लिए हम एक अलग से प्लान बनाते हैं, ठीक है, कि 40 days अभी बाकी है तो क्या 40 days का कोई अलग से प्लान हो जाए कि किस तरह से रिवीजन करना है। बहुत सारे ऐसे भी जन स्टूडेंट्स थे जिनका अभी अभी बैचेस या क्लासेस कंप्लीट हुआ and they want to try for rank in the upcoming examination. ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई एम टेलिंग यू। अगर दिन कम होते जा रहे हैं, एक दिन तो ये होना ही था कि एक एक दिन करके कम होते जाएगा और फाइनली एग्जाम का डे आ जाएगा, तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है। कि अब बहुत जन डर जाते हैं अब एग्जाम के क्लोज आके कि अब शायद मेरा नहीं हो पाएगा, और एक्सट्रीम लेवल पे सोचने लग जाते हैं कि या तो मैं रैंक लाऊँगा या तो मैं फेल हो जाऊँगा या मैं एग्जाम नहीं दूँगा। ये सब जो डिसीजंस है ना, ये बहुत एक्सट्रीम लेवल के हैं, इनके पीछे मत जाओ। सिंपल सा बात बताऊँगा, एकदम सिंपल सा फंडा, you make a plan, not a problem. Plan बनाने में कोई गलत बात नहीं, कोई बुरी बात नहीं है कि कोई हँसी उड़ाएगा या नहीं उड़ाएगा कि मैं 40 दिन का प्लान बना रहा हूँ या मैं 38 days का प्लान बना रहा हूँ या मैं 35 days का प्लान बना रही हूँ। किसी के हँसी उड़ाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। एग्ज़ाम तुम्हें देना है, कौन हँसी उड़ा रहा है नहीं उड़ा रहा है वो एग्ज़ाम देगा नहीं उससे हम लोग कोई मतलब नहीं है, तुमको अपने आप से मतलब होना चाहिए, ठीक है। मैं तुम्हारे बारे में बात कर रहा हूँ। अगर तुम अभी पैनिक मोड में हो तो पहले तो अपना पैनिक को बंद करो, ठीक है। If you have filled the exam form and you have somewhere planned कि तुमको एग्जाम जाके देना है, तो अब तुम बस एकदम इमोशनलेस होके थोड़ा सा पढ़ने बैठ जाओ, ठीक है। मैं इमोशनलेस होने इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज प्रिपरेशन जब नहीं होता है ना तो सिर्फ गंदे इमोशन ही आते हैं, डराने वाले, पैनिक वाले, वही सब इमोशन आते हैं। तो इमोशनलेस होके जो भी हाथ में तुम्हारे मटेरियल है, जो जो सब्जेक्ट्स है, उनका बस पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ। ये जो टाइम है ये भी बीतेगा, 40 days प्लस वो जो 16 days होते हैं एग्जाम के, 56 days के आसपास, ये बीतेगा, ठीक है। एक समय आएगा जब अपना एग्जाम्स खत्म हो जाएगा, तुम एग्जाम के बाद खड़े हो, अब तुमको सामने क्रिसमस और न्यू ईयर वगैरह सब दिखाई देने लगेगा, वो टाइम भी आएगा। तो ये जो एक, अ, स्ट्रगल वाला पीरियड होता है ना, it is not going to stay forever, ये भी गेट ओवर होगा, ठीक है। इससे घबराना कुछ नहीं है। जो मेरा सजेशन है तुमको कि तुम घबरा रहे हो तो बस इमोशनलेस होके पढ़ो कि भाई मेरे को एग्जाम देना जाके और मैं जितना हो सके पढ़ते जा रहा हूँ, पढ़ते जा रहा हूँ, पढ़ते जा रहा हूँ। जो भी, जो भी सामान मिले, जो भी रिवीजन मटेरियल जो भी तुमने अभी तक बनाया है, जो तुम्हारे पास पड़ा हुआ है, जो टीचरों का पढ़ाया हुआ सामान है, बस उसको पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ, पढ़ते जाओ। 100% कभी नहीं होता सर, 100% कभी नहीं होता। कितना ही कुछ भी कर लो, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ हमेशा एग्जाम के पहले देखना रह जाता है। और ये समय तो आएगा ही। आज अगर तुम घबरा रहे हो, कल वापस घबराओगे, ठीक है, अगले अटेम्प्ट में भी वापस घबराओगे। ये इसको तो कभी ना कभी तुमको You have to go through the process, you can not like कोई भी इसको मतलब बिना पार किए तुम आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। तो ये जो भी टाइम है ये बीतेगा, तुम अपना पढ़ाई करो, प्लान बनाने में कोई बुराई नहीं, तुम प्लान बनाओ। मेरे से कुछ स्टूडेंट्स को बोलते रहते हैं कि सर 40 डे का प्लान बना दो, 35 days का। अब इतने क्लोज आके ना कोई भी, अ, प्लान, मैं तो प्रॉपर एक स्टैंडर्ड प्लान सोच नहीं पाता हूँ, because अब जिसका जैसा प्रिपरेशन लेवल है उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज प्लान बनाना पड़ेगा। मैं अगर प्लान बनाने बैठूंगा तो मैं, मेरा तो ये होगा फिर कि 40 days divided by 8 subjects या 4 subjects and you will have so many days to revise, तो वैसे वो वर्क नहीं करेगा। यहाँ पे unitary method of calculation work नहीं करेगा। अब इतने क्लोज आ चुके हो कि अब तुमको अपने आप को ही असेस करना पड़ेगा कि तुम किस लेवल पे खड़े हो। हाँ, इतना मेरे को ज़रूर उम्मीद है कि इस टाइम पे सारे स्टूडेंट्स एकदम सीरियस हो जाते हैं, और जिसको हम लोग बोलते हैं ना भयंकर पढ़ाई करना, चाहे वो तुम उसको आवर्स में बोलो 12 घंटा, 14 घंटा, 15 घंटा, वो स्टार्ट हो ही जाता है, ठीक है। ग्रॉ देखो ये जो हम लोग बोलते हैं ना 15 घंटा 16 घंटा, ये ग्रॉस होता है। 15-16 घंटा अगर कोई इंसान किताब के साथ लेके बैठा हुआ भी है तो उसका आउटपुट 15-16 घंटे का हो ही नहीं सकता, ठीक है, हो ही नहीं सकता। मैं खुद आज सुबह से लेकर रात तक लगा हुआ रहता हूँ, तब जाके मेरी एक तीन घंटे की जो हैवी क्लास होती है that gets, that gets recorded, ये सी ए फाइनल वाला, ठीक है। तो ये 15-16 घंटे अपने बैठते हैं, लगातार लगे रहते हैं, तो उसमें आउटपुट अल्टीमेटली कम आता है, बट जो भी आता है बहुत सॉलिड आता है, परफेक्ट आता है। Because पढ़ने के प्रोसेस में ना छोटे-छोटे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वो ऑब्स्टिकल्स आते हैं, वो हर्डल्स आते हैं, वो ऐसा क्लीन नहीं है कि इतना पढ़े और फटाक से निकल गए, वो अटकते हैं। अपने प्लान बनाए कि सपोज ये चैप्टर पे 3 घंटे पढ़ेंगे, 3 घंटे में वो नहीं हुआ, बहुत सारे कारण हो सकते हैं उसके, ठीक है, कोई बात नहीं, 6 घंटा होगा, 7 घंटा होगा, कुछ तो होगा ना, कभी तो खत्म होगा ना, ठीक है। बस करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ। और सबसे हैवी जो पीरियड है वो यही वाला पीरियड है जो चालू हो गया अभी तुम्हारा लास्ट के 1 मंथ वाला पीरियड, और एग्जाम के बीच में भी जो पीरियड है वो भी बहुत हैवी होता है। तो इसमें अपना हेल्थ का थोड़ा सा केयर करना। ब-, पहले क्या होता था कि I use to tell students कि खाना पीना, अ, कम कर दो या मतलब हेल्थ ड्रिंक ले लो जैसे हॉर्लिक्स वगैरह। अब मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ, because क्या होता है, एक तो एक कोरोना वगैरह चला हुआ है, और तुमको मैं एक फैक्ट बताता हूँ, तुम जितना भी फूड अपना कम करोगे, अगर तुम्हारी एक नॉर्मल खुराक है और तुम उसको अगर कम करोगे, ठीक है, मैं दोनों की बात करूँ लड़का लड़की की, तो इम्यूनिटी बहुत जोर से गिरता है, और उसी की वजह से ये सारा जो बीमारी होता है ना पीछे पीछे चलते हुए आता है, चाहे टाइफॉइड बोल लो, मलेरिया बोल लो, फीवर बोल लो, वायरल बोल लो, कुछ भी। तो मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि खाना पीना बहुत कम करो, बट हाँ इंसान की तरह खाओ, जो फालतू की चीज़ों की उनको हटा के मेक it healthy, मतलब हेल्दी सब्सटीट्यूट्स यूज़ कर लो, ठीक है, ताकि बीमार बीमार नहीं पड़ो। Okay, all the best, effort देते रहो, पूरा हो जाएगा, ठीक है, सबका हुआ है, तुम्हारा भी होगा, ऐसा कुछ नहीं कि नहीं होगा। Okay, thank you.